नमस्कार, कहानी संसार में आये सुनते हैं प्रसिद्ध कथाकार कमलेश्वर की कहानी एक थी बिमला पहला मकान यानि बिमला का घर इस घर की ओर हर नौजवान की आखे उठती हैं घर के अंदर चहार दिवारी है और उसके बाद है पटरी फिर सडक है जिसे रोहतक रोड के नाम से जाना जाता है अगर दिल्ली बस सर्विस की भासा में कहें तो इसका नाम है रूट नमबर 27 27 नमबर की बस यही से गुजरती है और बिमला के घर के ठीक सामने तो नहीं बाई और कुछ हट कर बस इस्टाप है बस इस्टाप पर बहुत चहल पहल रहती है वहाँ खड़े होने वाले लोग और नौजवान उस सामने वाले घर को आसानी से देख सकते हैं यह मकान बिमला का है, यानि बिमला इसमें रहती है, वैसे बाहर खंभे पर उसके बाप दीवान चंद के नाम की तक्थी लटक रही है. बिमला की तरफ सभी की आखे हैं, खासतावर से उन नौजवानों और युबक दुकानदारों की जो वहीं आसपास रहते हैं. बिमला गल्स पब्लिक कालेज में पढ़ने जाती है, देखने में सुन्दर है और उसकी उम्र यही करीब 20 साल की है. जब वह घर के पास बस इश्टाप पर उतरती है, तो उसके साथ नौजवानों का एक होजूम भी उतरता है, पर वह किसी की परवाह नहीं करती और सीधी अपनी घर में चली जाती है. उसके वापस आने का वक्त करीब 2 बजे होता है, उस वक्त बस इश्टाप के पास सामने की दुखानों के नौजवान मालिक भी जमा हो जाते हैं, सब आखे बिमला को देखती हैं, उसका पीछा करती हैं, पर वह अपने में मगन सड़क पार कर जाती है. लोगों का कहना है कि उसने कभी नजर उठा कर किसी को नहीं देखा, एक दिन बस से उतरते हुए उसकी साड़ी चपल में उलज गई थी, और जटके से सब किताबें और कापियां बिखर गई थी, इंतजार में खड़े नौजवानों ने फोरन एक-एक किताब उठा कर उसक बिमला ने बहुत शालिंता से कहा था और अपनी किताबें लेकर चली गई थी, दूसरे दिन वही नौजवान खास तोर से बिमला के सामने पढ़ने के लिए एक बजे से बस इस्टाप पर खड़ा था, आखिर एक बस से बिमला उतरी, पहचान को और गहरा बनाने के लिए उस नौजवान ने बढ़कर उससे बात करनी चाही, पर बिमला चुपचाप, सकुचाती, सड़क पार कर गई, बहुत दिनों से यही हो रहा है, पर बिमला है जिससे उसमें कोई ज्वार ही नहीं उठता, अगर उठता भी है तो वह बहुत शालिंता और सफाई से उसे दब करता है और अपने घर का भार उठाए उम्र काटता जा रहा है, हाँ, बिमला को ये अहसास हर वक्त रहता है कि उसका बाप है और वह बहुत समझदार और महनती आदमी है, अपने बाप के संघर्स को वह जानती है, घर की खस्ता हालत भी उससे छिपी नहीं है, पर वह यह भ कोई अच्छा सा नौजवान मिल गया, तो बाद में उससे साधी कर लेगी, इस पहले मकान के आसपास रहने वाले सभी लोगों की ये पक्की राय है कि बिमला एक निहायत और सुसंस्कृत लड़की है, उसकी जबानों पर सिर्फ उसकी तारीफ है, बिमला की बाप दिवान चंद का कहना है कि वे सिर्फ बिमला की पढ़ाई खत्म होने का इंतजार कर रहे हैं, जिस दिन उसने भी ये पास किया, वे किसी बहुत अच्छे नौजवान से उसकी शादी कर देंगे, अगर बिमला कहीं खुल शादी करना चाहती है, तो भी उन्हें कोई इनकार ना होग शर्त एक ही है कि लड़का अच्छे घराने का और अच्छी नौकरी या कारबार में लगा हुआ होना चाहिए, बिमला की घर की तरह शायद हजारों घर हैं और उसकी तरह की लाखों लड़कियां भी हैं, उतनी ही सुन्दर, शुशील और समझदार, हर लड़की पढ़ रह चाहती है कि कोई उसकी तरफ उंगली ने उठा सके, सब लोग उसके बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें सोचें, उसकी खूबसूर्ती को सराहें और गुडों की प्रशंसा करें, वह अपने घर की इज्जत का जीता जाकता नमूना बने और बाप भाईयों की नाक उसकी वज़े से उंची रहे। आकार हो जाएंगे, क्योंकि जो कुछ हुआ चाहती है, वह पा लेना बहुत मुश्किल भी नहीं है। और उस पहले मकान यानि बिमला के घर की यह कहानी यहीं खत्म हो जाती है, क्योंकि अभी इससे आगे कुछ हुआ ही नहीं, इस तारीक तक घटनाएं यही तक पहुची हैं, इसलिए यह बात यहीं पर खत्म होती है, पर मात्मा करें सबको बिमला जैसी शुशील और समझदार लड़की मिले और किसी की नाक नीची नहो, क्योंकि दुनिया यहीं चाहती है। अब आये जानते हैं दूसरा मकान यानि कुंती का घर। बिमला के घर से यह मकान काफी दूरी पर है। यह देखने पर बिमला और कुंती का कोई संबंध भी नहीं है। पर नह जाने क्यों उसमें बिमला की जलक सी दिखाई पड़ती है। बिमला कुंती को नहीं जानती और इत्फाक की बात ये है कि कुंती का मकान भी इसी सड़क पर है मकान क्या एक कमरा कह लेजिए कई साल पहले पूरा मकान लाल रंग का हाथ तंग होता गया और मकान के कमरे की राय पर चड़ते गए उनके मकान के फाटक पर भी पहले उनके नाम की तक्ति रहती थी पर फिर उस पर बाकी किरायदारों के नाम की तक्तिया लटक गई और मकान में हिस्सेदारी के अनुपात का सम्मान करते हुए फाटक पर औरों का हक हो गया मनोहरलाल की तक्ति वहां से उठकर कमरे की दिवार पर चली गई जिस वक्त वह तक थी कमरे की दिवार पर पहुँची उस वक्त मनोहर लाल की हालत बहुत खस्ता थी नौकरी करने के बावजूद खर्चे का पूरा नहीं पड़ता था करजा भी सिर पर चड़ता जा रहा था कुंती से बड़ा एक लड़का था तो जरूर परवशादी के बाद अलग हो गया था उसने सभी संबंध तोड़ लिये थे घर से उसका कोई वास्ता नहीं रह गया था अब घर के पाँच बच्चों में सबसे बड़ी कुंती ही है एक छोटी बहन और तीन भाई और हैं कुंती पर ही आ गया था दिवार पर लगी हुई तक्थी उतार कर अपनी पुरानी चीजों वाले बक्से में आदर से रख दी गई क्योंकि जब-जब कुंती बाहर से आती थी वह तक्थी देखकर उसकी आँखे भर आती थी मरने से पहले मनोहर लाल को यही संदोश था कि कुंती जैसे शुशील समझदार लड़की कम से कम इस जमाने में मिलना बहुत मुस्किल था वे यही सोचते थे कि कुंती के बीये पास करते ही उसकी शादी किसी बहुत अच्छे नौजवान से कर देंगे ऐसे नौजवान से जिसका खानदान भी उचा हो और जो खुद उची जगह पर हो अगर कुंती चाहेगी तो वो उसकी पसंद के लड़के के लिए तयार हो जाएंगे क्योंकि उन्हें सिर्फ कुंती की खुशे चाहिए थी बहराल उन्होंने नजाने क्या क्या सोचा होगा और कुंती ने क्या क्या मन में तैं किया होगा जहां से हम उसे जानते हैं वहां से सिर्फ इतना ही बता सकते हैं कि वह इस वक्त एक नरसरी स्कूल में माश्टर नी है जहांसे उसे सो रुपए तनख्वाह के रूप में मिलते हैं जिसे छोटे भाई बहनों की पढ़ाई का पूरा खर्चा भी नहीं निकलता नर्सरी स्कूल से लोटने पर वह किसी जगह ट्यूसन के लिए भी जाती है वह संघर्सों की बीच से गुजर रही है और अपने घर की इज़्जत को बचाय रखने का भरसक प्रयास कर रही है जैसे जैसे वह सारा सामान मुहय करती है चीटी की तरह हर वक्त चुच्चाप काम और प्रयास में लगी रहती है उसी के घर के पास एक सर्राफे की दुकान है और खरात का काम करने वाले सरदार का कारखाना असल में वह खरात का कारखाना भी उसी सर्राफे का है उसमें काम करने वाला सरदार उसका नौकर है उस कारखाने में तमाम पुरानी चीजें भरी हुई है अंट संट तरीके से बोरे भरे हुए हैं जिसमें पुराना सामान है सर्राफे की यह दुकान गरीबों को बहुत सहारा देती है पिछले पांच बरस से कुंती अपनी परिस्थितियों से लड़ती आ रही है लेकिन जैसे यह शायद किसी को पता ही नहीं था बलवंतराय सर्राफ की दुकान में शेसे की आलमारिया है जिसमें चादी कासे का जेवर भरा हुआ है एक सेफ दीवार में गड़ी हुई है जिसमें उसके कहने के मुताबिक सोने का सामान और कीमती पत्थर मोती वगहरे बंद है बलवंत भी करता है वह नए से नए फैशन के कपड़े पहनता है पर पेट जाता निकला होने के कारण हर कपड़ा उसके उपर बहुत बेडौल लगता है वह लोगों की मुसीबत परेशानी में काम आता है इस दूसरे मकान यानि कुंती के घर से बस इस्टाब जरा दूर पर है वहा बलवंत राए की दुकान और खरात के कारखाने के सामने से वह रोज गुजरती है बलवंत राए उसे रोज देखता है इसलिए वह इसलिए खाना खाने देड़ से जाना चाहता है कि जड़ा एक नजर कुंती को देख ले लेकिन थोड़ी सी जान पहचान के बावजूद खयाल ही करती है बलवंत राय और कुंतिक की जान पहचान सिर्फ एक दुकानदार और ग्राहक की जान पहचान की तरह है एक बार जब उसे पैशों की बहुत सक्त जरूरत पड़ी थी तो वह मा की सोने की माला बेशने के लिए दबे पाउं उसकी दुकान तक पहुंची थी ब माला खरिद लेने के बाद बलवंत राय उस एक दिन की जान पहचान को और गहरा बनाने के लिए हर तरह की कोशिसों में लगा हुआ था कुंती के लोटने के समय वह अंगुलियों में कीमती मोतियों की चार अंगुठियां पहन कर दुकान के बाहर पटरी पर खड़ा होता था कुंती हमेशा उसी पटरी से सिर जुखाए गुजर जाती थी कुछ ही दिन बाद कुंती फिर शाम के धुधलके में उसकी दुकान पर आई थी और मा की पुरानी कीमती साड़ी की सीने के काम वाली किनारी और पल्लू के फटे हुए टुकड़े बेच गई थी जान पहचान फिर भी वहीं रुकी हुई थी बल्वंत राय की दुकान और कारखाने में कुंती के घर की बहुत सी चीजें पहुच चुकी थी कुछ पुराने भारी भारी बरतनों की खराद चढ़ा कर और नया बना कर वह बेच भी चुका था गिलट और पीतल के गुलदस्ते भी वह खरीच चुका था पर जो वह चाहता था वह नहीं हुआ कुंती से उसने हर बार बातें की थी पर उसकी बातों में कहीं कुछ भी ऐसा नहीं था कि बल्वंत राय कोई मतलब निकाल सकता कुंती से घर की तमाम पुरानी और इस्तेमाल की हुई चीजे खरीदने के बाद भी दूरी उतनी ही बनी हुई थी वह हर बार कोई न कोई शिष्ट मजाक करता और चाहता कि कुंती कम से कम एक बार मुसकिरा कर उसकी बात का जबाब तो दे दे पर कुंती बिमला की ही तरह कभी मुस्कुराइ नहीं उसने हमेशा सीधी सीधी बाते की चीज दी और कम ज़ादा जो भी पैसा मिला लेकर चली गई बलवंदराय ने हमेशा यही जाहिर किया कि वहन न सिर्फ कीमती से जादा पैसा ही देता है बलकि उन चीजों को भी खरीद लेता है जो उसके काम की नहीं है जैसे चश्मे का पीतल का पुराना फ्रेम, पूजा के छोटे-छोटे बरतन और पुरानी टूटी हुई पती लिया कुंती भी मन ही मन उसकी बहुत किर्टगे थी लेकिन मुस्कुरा कर बात करने का सवाल कभी नहीं उठा था क्योंकि जिन्दगी के भारू होते जाने के बावजूद तब तक वह गाड़ी खीच रही थी कुछ ऐसी आशाएं बाकी थी जिन्हें वह सजो कर रखना चाहती थी और कुछ ऐसे सपने भिसेश थे जिनके साकार होने की उम्मीद उसे थी अभी खुशियों के कुछ एहसास बाकी थे जो उसे मुस्कुराने नहीं देते थे वह अपनी मुस्कुराहटों को बचा कर रखना चाहती थी उस दिन के लिए जबकि वे खुशियां वापस आएंगी उसके छोटे छोटे भाई बड़े होंगे और घर का नक्षा बदलेगा आखिर वह दिन आ ही गया जबकि उसकी मुस्कुराहट होटो पर आ गई वह दिन बेहत खुश्नुमा था बरसात का मौसम था आसमान में काले काले बादल चाय हुए थे भीगी भीगी हवा चल रही थी दूर से आती हवाओं के साथ महदी के फूलों की महक आ रही थी रह रहकर बूदी बादी हो जाती थी पेड घुलकर नए हो गए थे सडके साप हो गई थी उस वक्त शाम के साथ बज रहे थे सूरज डूब चुका था पर अभी कुछ-कुछ बाकी था कुंती के घर में अजीब ससन्नाट चाया हुआ था मा को दो दिन पहले बेहोशी का दोरा पड़ा था घर में इलाज कराने के लिए पाई नहीं थी इसलिए वह जनाने अस्पताल में पड़ी हुई थी उसे देखने जाने और तिमारदारी में सब पैसे खत्म हो चुके थे तीनों भाई और अकेली बहन समझदार और नेक बच्चों की तरह चुप चाप अधबेट खाए बैठे हुए थे किसी के चहरे पर कोई शिकायत नहीं थी कुंती एक तरब बैठी हुई बारी बारी से सब चीजों पर निगाह डाल रही थी लेकिन अब घर में कोई भी ऐसा सामान नहीं था जो बेचा जा सके या बिक सके तस्वीरों की लकडी के फ्रेम बिक नहीं सकते तवा और आखरी पतीली बेची नहीं जा सकती और दो दो चार चार आने में दो तीन चीजें बिक भी जाएं तो कुछ हासिल नहीं होता था मौसम बहुत सुहावना था हर तरब से जैसे खुशिया फोट पड़ रही थी पेडों पर अजीब सी ताजगी चाही हुई थी और ऐसे खुशनुमा वक्त में कुंती की आँखे रह रह कर भर आती थी दिल में अजीब सी हुक उठती भाई बहनों के मासूम चेहरों की तरब जब देखती थी तो मन बैठने लगता था और आसू नहीं थमते थे आखिर वह कमरे के बाहर आकर खड़ी हो गई कुछ देर पशोपेस में रही फिर भीतर जाकर उसने कपड़े बदले अपने बाल ठीक किये और छोटी बहन को समझा कर कि वह कभी आ रही है वह बाहर निकल आई उसकी चाल में कोई संकोच नहीं था मन अजीब सी मजबूरी की अनभूती और हिचक से भरा हुआ था और वह हमेशा की तरह फिर बलवंत राय की दुकान पर खड़ी थी शाम गहरी हो गई थी आज वह दिन आ गया था जब उसका मन बहुत भारी था और दुखों के बोज से हलकी सी मुस्कुराहट होठों पर उतर आई थी बलवंत राय ने वह मुस्कुराहट देखी तो सहसा विस्वास नहीं कर पाया हकलाते हुए बोला आईए आईए वहाँ क्यों रुख गई कुंती भीतर चली गई एकाद ग्राहा का और बैठे हुए थे कुंती हमेशा की तरह बेंच पर बैठ गई बलवंत राय ने ग्राहां को को जल्दी से निप्टा कर विदा किया और कुंती को देखा तो उसे सिर्फ वह मुस्कुराहट ही नजर आई इतने दिनों का परिचय सहल सम्मान का रूप ले चुका था बलवंत राय ने धीरे से कहा कहिए क्या सेवा करूं बहुत सकुचाते और हिचकते हुए कुंती ने मुस्कुराहट की फिर कोशिश की उसके होटों पर मुस्कुराहट की लकीर खिच गई और वह नीची निगाह करके बोली आज असल में हमें 20 रुपए की सक्त जरूरत थी चीज तो कोई ला नहीं पाई वह बात यह थी कि बलवंत राय ने कुछ जानना जरूरी भी नहीं समझा कुंती के घर की हालत का पता उसे था और उसके मन में मदद करने की बात भी थी उसने फोरन 20 रुपए आगे बढ़ा दिये तो बहुत संकोश से लेते हुए कुंती ने कहा पहली तारिक को दे जाऊंगी कोई बात नहीं आ जाएंगे बलवंत राय ने कहा तो वह जैसे उबर आई थी मन का बोज भी कुछ हलका सा लग रहा था वह हमेशा की तरह चुपचाब बाहर निकल आई पर आज उसने आगे बढ़ने से पहले बलवंत राय के चेहरे पर कुछ भाव पढ़ने की कोशिश करनी चाही वह हमेशा की तरह ही शालिंता से मुस्कुरा रहा था कुंती भी धीरे से मुस्कुराई और हमेशा की तरह ही चुपचाब पठरी पर चल दी कुंती के घर की तरह शायद हजारों घर हैं और उसकी तरह लाखों लड़किया हैं जो आज अपने पैरों पर खड़े होकर कुछ बनना चाहती हैं और अपने घर की खुशियां वापस लाना चाहती हैं पर लड़की किसी बहुत खुपसूरत दिन के लिए अपनी सब मुस्कुराहटे सजो कर रखना चाहती है। दूसरे मकान में रहने वाली कुंती भी यही चाहती थी और जो वह चाहती थी उसके मिलने का विश्वास उसे सायत अभी तक है। किसी को मुस्कुराना न पड़े क्योंकि दुनिया यही चाहती है। लज्जा नाम की कोई लड़की रहती है। लज्जा भी कुंती और विमला की तरह खोबशूरत है लेकिन उसके रहन सहन ने उसे कुछ ज्यादा ही खोबशूरत बना रखा है। उसके घर में रहने वाले और लोगों के कपड़ों, जूतों और बालों में चमक तो है पर चेहरों पर धन की ललाई नहीं है। और ये एका-एक मालदार हो गए हैं। लज्जा को जब भी लोगों ने देखा है, मुस्कुराते हुए ही देखा है। अपनी कोई कार उसके पास नहीं है, पर वह हमेशा या तो किसी कार से जाती है या टैक्सी से। ठीक तो मालूम नहीं, पर सुना यही है कि वह किसी बड़े होटल में रिसेप्शनिस्ट है। कभी-कभी होटल का सामान लाने ले जाने वाला वैशन भी उसे काफी रात गए घर छोड़ जाता है। लज्जा को यह संतोस है कि आखिर उसने संघर्स में हार नहीं मानी और उन दिनों को उसने जीत लिया है, जो बहुत ही दुखदाई और कश्ट प्रद रहे हैं। किसी तरह वह परिशानियों के उस जंजाल से उभर आई है, जो आए दिन उसे घेरे रहती थी। अपने पिछले चार-पांच वरसों की जीवन पर जब वह निगाह डालती है, तो उसे लगता है जैसे वह एक भयंकर जंगल से बाहर आ रही है, और अब तमाम रास्ते सामने खुले पड़े हैं। लोग उसे बहुत शक की निगाह से देखते हैं, उसके फ्लैट के नीचे रहने वाला ब्रोकर बड़े मजे ले लेकर उसकी कहानिया सुनाता है, एक रात तो यह लड़की दो बज़े आई, बड़ी आलिशान गारी थी, और यही यही भाईजान सीढियों वाली जगह में उ दर्वाजा खुला और रास्ते में ही इस लड़की ने चीखना चिलाना शुरू कर दिया, बहुत डांट लगाई घरवालों को कि घंटे घंटे भर घंटी वजानी पड़ती है, घर में सभी लोग थे पर किसी ने चू तक नहीं की, कितनी तनख्वाह मिलती होगी इसे, एक वो गरीब किस्से सुनाते हैं, बेहद मज़ेदार और गंदे किस्से, पर लज्जा इन सबसे बेफिकर है, नवह परवाह करती है, उसके रहन सहन का ऐसा सिक्का सब पर जमा हुआ है, कि उसके आने जाने के वक्त वे निवाहें लपेट जाते हैं, लज्जा के होठों की मु मुहक कमनेता है, और चाल में एक बनावटी खम है, हर रोज वह बालों का इस्टाइल बदलती है, और अंदाज में भी बदलाव नजराता है, लगता है कि वह बहुत तेजी से किसी रास्ते पर बढ़ती चली जा रही है, वह रास्ता खुला हुआ है, वह इतनी तेज रहता से भागती चली जा रही है कि कोई आवाज उस तक नहीं पहुंचती, वह खुद किसी आवाज को सुनने की स्थिती में नहीं है, पास पडोस में रहने वाले अपनी लड़कियों के लिए खास तोर से चिंतित हैं, लज्जा के साथ वाले फ्लैट में तो कोई ग्रहस्त जार दिन तक नहीं रुख सका, उनकी बीबियों ने वहां का राहना मुहाल कर दिया, इसलिए अब उसमें चिट फंड वालों का दफतर खुल गया है, जो दिन भर अपना ब्यापार करते हैं, और शाम को वहीं से बीयर पीकर भूमने के लिए निकल जाते हैं, उन्हें भी लज् लज्जा को चीज ही कहते हैं, लज्जा के घर में सब खुश हैं, उन्हें किसी चीज की दिक्कत नहीं है, मामूली और खास सभी तरह के आराम उन्हें प्राप्त हैं, लेकिन वे सब लोग चोरों की तरह वहां रहते हैं, उसके घर का कोई आदमी नीचे बाजार से सौदा नहीं खरीत था, ना वहां के लोगों से रप्ट जबत ही रखता है, वे सब जैसे अकेले-अकेले रहते हैं, खास तोर से लज्जा की मा जब कभी बारजे पर दिखाई पड़ती हैं, तो एकाद निगाहें फ़वरन यह बताने लगती हैं, कि यही है उस लड़की की मा, उन अधिकतर तीन आदमियों के साथ दिखाई पड़ती हैं, और एक रात जबकि मौशम बहुत खराब था, आसमान रूधा-रूधा सा था, और धूल भरी आधी चल रही थी, तो लज्जा दिलीप की कार से उतरी थी, उसका मुह उतरा हुआ था, आखों में बड़ा सूना पन स था, बाल भी बिखरे-बिखरे से थे, वह दिलीप को अपने साथ ऊपर ले गई थी, और कमरा चारो तरप से बंद करके उसने बहशियों की तरह उसे ताकते हुए पूछा, तुम आखिर इनकार क्यों करते हो, क्या नहीं है मुझ में, इतने दिनों में क्या बदल गया है, दिलीप कुछ देर बैठा रहा था, लज्जा ने उसे फिर कुरेदा था, तो उसने कहा, मैं जो कह चुका हूँ, उसे ही दोहरा रहा हूँ, लेकिन क्यों, लज्जा अस्त ब्यस्त सी हो गई थी, और दिलीप के कंधे से उसने अपना सिर ठिका दिया था, दिलीप ने एक ब बहस नहीं की जा सकती, दिलीप ने बहुत सोच समझ कर कहा था, साधी का सवाल नहीं उठता, कमरे में बड़ी मनहूश खामोसी सा गई थी, और कुछ देर बाद दिलीप उठकर चला गया था, लज्जा उसे नीचे छोड़ने नहीं आई थी, लज्जा के फ्लेट की तरह जारों लड़कियां भी हैं, उतने ही सुन्दर, कोमल और हर वक्त मुस्कुराने वाली, हर लड़की अपने हाल से परचित है और अपनी जिन्दगी बदलना चाहती है, हर लड़की यहीं चाहती है, कि यह लोग उसे चाहें, लेकिन उसमें कोई एक ऐसा हो, जो सिर्फ उसे चाह सके, ताकि उसे यह संतोस हो, कि वह जिन्दगी में हारी बाजी चीत गई है, तीसरे मकान में रहने वाली लड़की यहीं चाहती है, और जो वह चाहती है, उस ओर जाने वाला रास्ता पहले ही कर चुका है, और तीसरे मकान यानि लड़की घर की कहानी यहीं खत्म होती है क्योंकि अभी इस से आगे कुछ हुआ ही नहीं है इस तारिक तक घटनाय यहीं तक पहुंची है इसलिए यह बात भी यही पर खतम होती है परमात्मा करें लज्जा जैसे खोवशूरत और दिल रखने वाली लड़कियों को ऐसे रास्ते पर ने जाना है उसी पर थोड़ी दूर आगे सुनीता का घर है बिमला कुंती या लज्जा में से कोई भी सुनीता को नहीं जानता सुनीता भी उन्हें नहीं जानती जानने का कोई सवाल भी नहीं उठता यहां इतने लोग रहते हैं हर कोई भी किसी को नहीं जानता, किसी को किसी से कोई खास मतलब नहीं है पर सुनीता को देखने से नह जाने क्यों बिमला की धुधली सी आक्रिती सामने आकर खड़ी हो जाती है सुनीता अपनी एक नौकरानी के साथ उस घर में रहती है पहले तो उसे मकान मिलने में ही बड़ी मुश्किल हुई क्योंकि किसी आदमी की नह होने के कारण मकान मिल ही नहीं रहा था बमुश्किल तमाम उसे यह घर मिला है और वह बहुत गुटी-गुटी उजड़ी-उजड़ी से रहती है उम्र उसकी यादा नहीं यही बिमला से थोड़ी बड़ी या शायद लज्जा की उम्र की होगी पर जैसे अकेले पन की घेरे ने उसे बिलकुल वदल दिया है पहले वह किसी अच्छी नोकरी पर थी पर अब उसने नर्सिंग की ट्रेनिंग ले ली है और एक नर्सिंग होम में काम करती है वह नर्सिंग होम यहां से बहुत दूर नहीं है एक तो नर्स का पेशा उपर से चारों तरफ मरा हुआ बीराना पन अंगली की अंगूठी तक उतार कर रख देनी पड़ती है और वह अंगूठी जो वह पहनना चाहती थी वह तो अभी अंगली में आने का सवाल ही नहीं उठा आधि जिंदगी तक आते जाते वह ऐसे ही सब रिक्त हो गया है उसे सब की याद है जो कभी उसके साथ थे अब उनकी धरोहर के रूप में सिर्फ वे तस्वीरे हैं जो सुनीता ने अपने एलबम में लगा रखी है उसके पास ऐसी कोई तस्वीर नहीं जिसे वह फ्रेम में लगा कर रेडियो के उपर रखे कुरसी में आराम से बैठ कर रेडियो सुने और उस तस्वीर से बात करे क्योंकि सभी तस्वीरें एक ही आवाज में बोलती हैं और तब वे आव्याजें भी बहुत पीछे छूट गई है वह बाजार से एक दिन खूपसूरस सी जापानी गुडिया खरीद लाई थी वही उसने रेडियो पर रख ली है जब अकेलापन बहुत सताता है तो वह उसे ताक्ती रहती है वह यहां ने आपाती तो शायद उसका जी सकना भी मुस्किल हो जाता पिछली जिंदगी अधमरे साप की तरह पल्टे खाती है उसे लगता है कि अब जिंदगी का पूरा अर्सा कोई एक जगह गुजार ही नहीं सकता दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं है जहां अपनी ही जिंदगी से कट कर रहा जा सके पर हर जगह कुछ ही दिनों में बदबू देने लगती है और रहना मुहाल हो जाता है यही उसके साथ भी हुआ है वह चाहती है कि पिछली जिंदगी किसी तरह पीछा छोड़ दे तो बाकी दिन चैन से रह ले लेकिन वह चैन उसे कहीं नहीं मिलता बड़े बड़े लिफाफों में बहुत सी दास्ताने बंध हैं और आलमारी में लगी किताबों में बहुत सी ऐसी लाइने बंध हैं जिन्होंने उसे गुमराह किया है अपने किताबे पढ़ने को जी करता है और न उन लिफाफों को खोलने का मन होता है मरीजों की सेवा करने के बाद भी तो राहत नहीं मिलती उसे अब ज़्यादा अगर किसी का खयाल आता है तो बिने का पर उसके खयाल से भी कुछ नहीं होता सब जगह से हार कर उसने बिने मोहन से ही कहा था और वह तैयार भी हो गया था तब सुनीता ने एक राहत की सांस ले थी कुछ दिनों में उमंगे फिर जैसे पनपने लगी थी और लगता था बीती हुई जिन्दगी बीत गई जो बीतने पर भी साथ चल रही थी वह छूट गई पर बिने मोहन से जूरने के बाद वह फिर लोटाई थी तीन साल भी साथ चल सकना मुम्किन नहीं हुआ था भरेपन के बावजूद हर दिन एक ऐसा छण आता था जिसमें पश्थावा होता था खुश हो लेने पर भी कोई बात का चोटती थी और यही लगता था कि वह भी चलेगा नहीं रात बाहों में सोने पर भी जैसे अंजाने ही करवटे बदल जाती हैं वैसे ही रह रहकर सब कुछ छोट जाता था सब बदल जाता था यही लगता था कि साथ रहने और सहारे की यह जरूरत भर क्यों है जिन्दगी की यह जरूरत कोई मजबूरी क्यों नहीं बन जाती एक बेवसी क्यों नहीं बन जाती हर दिन उसी तरह और हर रात उसी तरह गुजरती है अखिर विने ने तलाक ले ली थी और अब सुनीता के पास न कोई आता था न किसी को वो बुलाती थी नर्सिंग होम का कमपाउंडर कभी आता था तो नौकरानी से बात करता है डाक्टर साहब का संदेशा दे जाता है और चला जाता है वह कभी कोई खुबसूरत सी बिल्ली ले आती है या कोई कुटा पाल लेती है फिर उन्हें भगा देती है और कभी कभी कमरी के सब परदे खो कर वह सोचती है कि ऐसा क्या किया जाए जिससे यह सारा माहौल बिखा जाए एक दिन उसके मन में आया कि धर्म ही बदल कर देखे शायद तब कुछ बदले लेकिन उससे भी कुछ होता नहीं दिखाई पड़ता यह सब का एक मजाग भरबन कर रह गया है सुबह सुबह डबल रोटी वाला आता है तो सुनीता से ही बात करता है नौकरानी चाहे जितना कहे पर वह सुनीता से बात किये बगैर नहीं जाता सुनीता भी उसका मन रख लेती है क्योंकि उसके चेहरे पर अजीब सी निरीता है और वह लंगड़ा है एक टांग से साइकिल चलाता हुआ वह और बाहर वाले चबूतरे पर पैर रगड़ते हुए साइकिल रोकता है पीछे बधे बक्से के कारण उसकी साइकिल हमेशा डगमगाती रहती है पर वह गेरता नहीं आज सुबह भी डबल रोटी देने आया तो सुनीता को ही निकल कर लेनी पड़ी नौकरानी चाय की पत्त खरीदने गई थी वह लंगड़ा डबल रोटी वाला मुस्कुरा मुस्कुरा कर सुनीता से बाते करता रहा आखिर सुनीता नहीं बात तोड़ दी और वह सामने वाली चाय की गुम्टी पर विस्किट वगेरे देने चला गया नौकरानी आई तो उसने शिकायत की बीबी ज जी तो वह लंगड़ा आपको लेकर मजाग कर रहा था कह रहा था क्या कह रहा था सुनीता ने बड़ी सरलता से पूछा अरे बड़ी बुरी बात कह रहा था नौकरानी ने आखे चोड़ी हो गई और वह चाय वाला भी मजाग कर रहा था वह लंगड़ा कह रहा था कि डाक् और मजाक के सिवा और है ही क्या जिन्दिगी में। कुछ देर बाद वह तयार होकर नर्शिंग होम की तरफ चल गई। सुनीता के घर की यह कहानी यही खत्म हो जाती है क्योंकि इस से आगे अभी कुछ हुआ नहीं है। इस तारीक तक घटनाएं यही तक पहुंची है। इसलिए यह बात यही पर खत्म होती है। परमात्मा करे यह लंगडी जिन्दगी किसी को न मिले और यह मजाक किसी को न सहन पड़े क्योंकि दुनिया यही चाहती है। तो दोस्तों यह थी कमलेस्वर की कहानी एक थी बिमला। कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट वाक्स में जरूर बताएगा। कहानी सुनने के लिए धन्यवाद दोस्तों नमस्कार।